एक प्रोफेसर क्लास ले रहे थे, क्लास के सभी छात्र बड़ी ही रूची से उनके लेक्चर को सुन रहे थे, उनके पूछे गए सवालों के जवाब दे रहे थे, लेकिन उन छात्रों के बीच कक्षा में एक छात्र ऐसा भी था, जो चुप चाप और गुमसुम बैठा प्रोफेसर ने पहले ही दिन उस छात्र को नोटिस कर लिया, लेकिन कुछ नहीं बोले, लेकिन जब 4-5 दिन तक ऐसा ही चला, तो उन्होंने उस छात्र को क्लास के बाद अपने केबिन में बुलवाया, और पूछा, तुम हर समय उदास रहते हो, क्लास में अकेले और कुछ ऐसा हुआ है, जिसकी वजह से मैं परिशान रहता हूँ, समझ नहीं आता क्या करूँ, प्रोफेसर भले व्यक्ती थे, उन्होंने उस छात्र को शाम को अपने घर पर बुलवाया, शाम को जब छात्र प्रोफेसर के घर पहुचा, तो प्रोफेसर ने उसे अंदर बु प्रोफेसर ने पूछा, क्या हुआ, शाम कीचन में चले गए और शिकंजी बनाने लगे, उन्होंने जान बूज कर शिकंजी में ज्यादा नमक डाल दिया, फिर किचन से बाहर आकर शिकंजी का गिलास चात्र को दे कर कहा, ये लो शिकंजी पियो, चात्र ने गिलास हाथ म नहीं आई, नहीं सर, ऐसी बात नहीं है, बस शिकंजी में नमक थोड़ा ज्यादा है, चात्र बोला, अरे, अब तो ये बेकार हो गया, लाओ, गिलास मुझे दो, मैं इसे फेंक देता हूँ, प्रोफेसर ने चात्र से गिलास लेने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, लेकिन चात्र ने मना करते हुए कहा, नहीं सर, बस नमक ही तो ज्यादा है, थोड़ी चीनी और मिलाएंगे, तो स्वाद ठीक हो जाएगा, ये बात सुन, प्रोफेसर गंभीर हो गए और बोले, सही कहा तुमने, अब इसे समझ भी जाओ, ये शिकंजी तुम्हारी जिन्दगी है, इसमें घुला अधिक नमक तुम्हारे अतीत के बुरे अनुभव हैं, जैसे नमक को शिकंजी से बाहर नहीं निकाल सकते, वैसे ही उन बुरे अनुभवों को भी जीवन से अलग नहीं कर सकते, वे बुरे अनुभव भी जीवन का हिस्सा ही है, लेकिन जिस तरह हम चीनी घो पूलकर शिकंजी का स्वाद बदल सकते हैं, वैसे ही बुरे अनुभवों को भूलने के लिए जीवन में मिठास तो घोलनी पड़ेगी न? इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम अब अपने जीवन में मिठास घोलो. प्रोफेसर की बात छात्र समझ गया और उसने निश्चे किया कि अब वह बीती बातों से परेशान नहीं होगा. जीवन में अकसर हम अतीद की बुरी यादों और अनुभवों को याद कर दुख ही होते रहते हैं. इस तरह हम अपने वर्तमान पर ध्यान नहीं दे पाते और कहीं न कहीं अपना भविश्य बिगार लेते हैं. जो हो चुका उसे सुधारा नहीं जा सकता. लेकिन कम से कम उस झाल झाल झाल